जय हिंद। Abhyasonline class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं प्री डीएलएड प्री बीएड प्रवेश परीक्षा एग्ज़ाम प्रिपरेशन। इसमें दोस्तों आज के इस टॉपिक को हम लोग शुरू करने वाले हैं, वो है हिंदी सेशन का, क्योंकि दोस्तों 10 अंकों के 10 प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। अलग-अलग सेक्शन से उसमें प्रश्न पूछे जाएंगे। हिंदी वर्णमाला है, प्रत्यय, उपसर्ग, वर्तनी, शुद्ध उच्चारण, संज्ञा, समास, सर्वनाम, तत्स, आपका जो है तत्सम, तद्भाव और आपका जो है संधि, समास, इन सबसे प्रश्न पूछे जाएंगे दोस्तों। तो हम लोग हमारा आज का ये पहला टॉपिक है वो है हिंदी वर्णमाला। तो हिंदी वर्णमाला से दोस्तों हम लोग 24 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो प्रश्न पूछे भी जा चुके हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछे जा सकते हैं उसी से मिलते जुलते प्रश्न मैं इसमें प्रैक्टिस कराने वाला हूं। तो वीडियो को दोस्तों शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। इसका Pdf आप जो को जो है मेरे टेलीग्राम चैनल Abhyasonline class में ज्वाइन करने के बाद मिल जाएगा, या फिर दोस्तों इस वीडियो को 5 ग्रुप में शेयर कीजिए, आपको ऑटोमेटिक ईमेल पर इसका जो है वीडियो का Pdf जो है सेंड हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। और जो स्टूडेंट नए हैं दोस्तों बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Abhyasonline class में हमारा आज का टॉपिक है हिंदी से वर्णमाला से संबंधित वर्ण एवं ध्वनि, इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं दोस्तों पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है छ त्र ज्ञ इनमें से किस वर्ग में आते हैं? तो दोस्तों ये जो तीन शब्द हैं क्षत्रिय, त्र से त्रिशूल और ज्ञ से ज्ञानी, ये किस वर्ग में आते हैं? संयुक्त व्यंजन, दीर्घ व्यंजन, स्वर या फिर व्यंजन। तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत आएगा। तो बस दोस्तों व्यंजन क्या होता है, जिसमें एक जो शब्द है आपको जो है पूरी तरीके से आ, मतलब जो पहला शब्द है वो भी व्यंजन रहेगा और दूसरा जब शब्द जो भी क्या रहेगा वो भी व्यंजन रहेगा। जब दोनों मिलकर के जब व्यंजन व्यंजन मिलते हैं, एक नया व्यंजन बनाते हैं, तो वो क्या कहलाता है? संयुक्त व्यंजन कहलाता है। अगर हम लोग इसका पूरा डिटेल में देखना चाहें दोस्तों तो क्या हो जाएगा, जो क्षत्रिय है वो क्षत्रिय किससे मिलकर के बना है दोस्तों? का वर्ग से मिलकर बना है, का से मिलकर और दोस्तों श से मिलकर के बना है। क्या से मिलकर के बना है? का और श से मिलकर के क्षत्रिय का छ का जो है निर्माण हुआ है। उसी तरीके से अगर मैं त्र की बात करूं तो त्र के लिए दोस्तों त जो शब्द है वो और दोस्तों रा से मिलकर के भी क्या बना है? त्रा बना है। उसी तरीके से ज्ञा की बात करूं दोस्तों तो ज्ञा जो उसका निर्माण हुआ है ज सॉरी ज और साथ में इसके है अंगा, ठीक है, यहाँ, ठीक है। तो ये जो है दोनों मिलकर के किसका निर्माण किए हैं? ज्ञा का निर्माण किए हैं। ता और रा मिलकर के त्र से त्रिशूल का निर्माण किए हैं। का और श मिलकर के जो है छत्री का छ का इस्तेमाल जो है निर्माण किए हैं। तो इस तरीके से संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत ये तीनों आते हैं, आप इसको याद रखिए, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है उसको चुनना है, ठीक है। नीचे चार कथन दिया गया है, उस अकॉर्डिंग हमको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन जो है दोस्तों वो सही है, ठीक है। तो देखते हैं पहला ऑप्शन इसमें दिया है वो देवनागरी लिपि में वर्णों की संख्या कितना है, छप्पन है बता रहा है। उसी तरीके से दूसरा कि व्यंजन का उच्चारण जो है स्वतंत्र रूप से किया जा सकता है, और दूसरा तीसरा जो है दोस्तों स्वरों की संख्या व्यंजनों की संख्या से अधिक है। तो चौथा है कि स्वर ध्वनियाँ व्यंजनों के उच्चारण में सहायता हो देती है। तो पहला तो हमको दोस्तों ये अगर आपको कन्फ्यूज़न नहीं है, कंफ्यूज क्रिएट हो रहा है कि वाकई में चौवन है कि नहीं है तो छोड़ दीजिए। दूसरा देखिए कि व्यंजन का जो उच्चारण है स्वतंत्र रूप से किया जा सकता है, तो भाई तो जिसका उच्चारण हम स्वतंत्र रूप से करते हैं वो तो स्वर कहलाता है, लेकिन इसमें तो व्यंजन बोल रहा है, तो व्यंजन जो है स्वतंत्र रूप से उच्चारण नहीं किया जा सकता, तो ये क्या कहलाएगा, ये ऑप्शन तो कट जाएगा। उसी तरीके से देखिए देखो स्वरों की संख्या व्यंजनों की संख्या से अधिक है, तो दोस्तों क्या जो अल्फ़ाबेट में जो आपका जो स्वर है वो व्यंजनों से अधिक है क्या? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हमारा जो स्वर है आ से लेकर के अम आहा तक और दोस्तों क से लेकर के ज्ञा तक, तो ऊपर का जो है वो क्या है स्वर है, नीचे का क्या है व्यंजन है। तो व्यंजनों की संख्या जो है दोस्तों अधिक है, स्वर की संख्या कम है। लेकिन प्रश्न में ऑप्शन में ये बोला गया है कि स्वरों की संख्या जो है अधिक है व्यंजनों की तुलना में, तो ये भी क्या हो जाएगा दोस्तों गलत हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ऑप्शन जो है कि जो स्वर ध्वनियाँ हैं व्यंजनों की उच्चारण में सहायक होती है, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम लोग देखना चाहें कि देवनागरी लिपि में वर्णों की संख्या क्या होता है, भिन्न भिन्न होता है, ठीक है। आ, मतलब इसमें वर्णमालाओं में संख्या जो है दोस्तों चौवन ना होकर के कितना है, बावन है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये भी ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। तो बचा क्या हमारे पास कि स्वर जो ध्वनियाँ है उसका निर्माण में उच्चारण में सहायक होती है कौन, स्वर, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो जाएगा हमारा option number D is the correct answer. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ई और ई किस प्रकार के वर्ण है, मतलब छोटा ई और बड़ा ई ये किस प्रकार का वर्ण है, कंठ्य, दंत्य, दंतोष्ठ या फिर तालव्य। तो दोस्तों इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, तालव्य, क्योंकि दोनों का उच्चारण जो है हमारे जीभ से निकलता है, ठीक है, ई ई, ठीक है। तो आप उच्चारण करके देख लीजिए, तो द ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प वर्ग का अंतिम व्यंजन क्या है, तो प फ ब भ म, ठीक है, ये क्या है दोस्तों, प वर्ग कहलाएगा, प फ ब भ म, ठीक है। तो ये दोस्तों आ गया पांच जो वर्ण है आपको प्रत्येक वर्ग में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस तरीके से प के लिए क्या हो जाएगा, प फ ब भ और म। तो अंतिम जो शब्द है वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन देखिए देख सकते हो, राइट आंसर क्या हो जाएगा, म, ठीक है। तो म लास्ट है, तो अंतिम वर्ग। तो ये भी पूछ सकता है कि मध्य का वर्ण कौन सा है, तो मध्य के लिए क्या हो जाएगा, ब हो जाएगा। प वर्ग का प्रारंभ वर्ण कौन सा है, तो प है। प वर्ग का दूसरा वर्ण कौन सा है, फ है, ठीक है। चतुर्थ वर्ण बोलेगा तो भ है। तो इस तरीके से आप जरूर देख लीजिएगा, यहाँ से प्रश्न पूछता है।
व्यंजन जो है, अगला प्रश्न है, व्यंजन ध्वनियाँ किसके मेल से बनती है? स्वर व्यंजन के मेल से, स्वर एवं स्वर के मेल से, विसर्ग के मेल से या फिर व्यंजन व्यंजन के मेल से। तो दोस्तों इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वर व्यंजन के मेल से ही व्यंजन ध्वनियों का निर्माण होता है। क्योंकि दोस्तों स्वर की उच्चारण मतलब क्या होता है, जब आप व्यंजन का उच्चारण करते हो तो बिना स्वर के सहायता से आप नहीं कर सकते, इसलिए क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन जो है इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है? चौदह, सोलह, ग्यारह या फिर इक्कीस। तो दोस्तों इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? हिंदी वर्णमाला में जो स्वरों की संख्या है वो क्या है दोस्तों? ग्यारह है। ठीक है, कितना है? ग्यारह है। तो ऑप्शन नंबर स क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगर हम लोग स्वर की बात करें तो अ, आ, इ, ई, उ, उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, तो इस तरीके से जितने भी हैं वो क्या है, हिंदी वर्णमाला के स्वर हैं। तो option number C is a correct answer. चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, व का उच्चारण स्थल कहाँ है? मतलब जो हम व का उच्चारण करते हैं वो कहाँ से आवाज़ जो है निकलती है। ठीक है, तो दंतोष्ठ्य, कंठस्थ या फिर कंठ तालव्य या फिर होष्ठ्य। तो दोस्तों आप उच्चारण करके देख लीजिए, व तो कहाँ से निकल रहा है दोस्तों, तो इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? दंतोष्ठ्य। ठीक है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, option number A is a correct answer. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किन व्यंजनों को अर्धस्वर कहा जाता है? ठीक है, अर्धस्वर दोस्तों किसे कहा जाता है? न, ण या फिर श, श या फिर व या, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? व और य जो है वो है पूरी तरीके से कौन सा व्यंजन जो है अर्धस्वर के श्रेणी में ये गिने जाते हैं, इसलिए क्या हो जाएगा ये सौ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जिसमें अंतःस्थ व्यंजनों के अर्धस्वर के रूप में य, र, ल, व जो है पूरी तरीके से शामिल होते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन है, ट वर्ग के व्यंजनों की अंतिम वर्ण क्या है? तो दोस्तों अगर हम लोग ट वर्ग की बात करें तो क्या होता है उसमें ट, ठ, ड, ण, ठीक है, ड, ढ, ण, ण, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से क्या हो जाएगा, जो ण होता है, ठीक है, ऑप्शन देख, देख रहे हो आप, तो इसमें क्या हो जाएगा ण, जैसे कृष्णा का जो ण यूज़ होता है वो क्या है, ट वर्ग का अंतिम वर्ण होता है। ठीक है, ट, ठ, ड, ढ, ण, ठीक है, तो इस तरीके से क्या हो जाएगा, सौ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इस वर्ण शब्द का उच्चारण मूर्धा या फिर मूर्धन्य है। ठीक है, मूर्धा या मूर्धन्य मतलब क्या होता है दोस्तों, पहले समझ ऑप्शन देख लीजिए, क है, च है, ट है और प है। तो दोस्तों इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट हो जाएगा, ट, जिसमें क्या होता है वाक्य जो है दोस्तों पूरी तरीके से अगर देखें तो इसमें जो क वर्ग है वो कहाँ से निकलता है, कंठस्थ से निकलता है, मतलब कंठ से निकलता है। च वर्ग की बात करें तो ये तालव्य से निकलता है, च, ठीक है। उसी तरीके से जो ट मूर्धन्य है और प जो है दोस्तों होस्ट है, मतलब प फ ब भ म, तो ये क्या होता है दोनों के जो होस्ट है वो चिपक जाते हैं, तो ये प वर्ग जो है वो पूरी तरीके से होस्ट है, तो ट वर्ग क्या हो जाएगा, मूर्धन्य हो जाएगा। देखिए ऊपर वाला जो ताल, जीभ के ऊपर वाला जो हिस्सा है उसमें टंकार पड़ता है, वो क्या कहलाता है, मूर्धा कहलाता है। जीभ मुड़ करके उस पर जब टच होता है तब वो क्या कहलाता है? मूर्धा कहलाता है। जैसे ट ऊपर पड़ा, ट ठ ड ढ ण, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो जाएगा? ट ऑप्शन जो है मूर्धन्य वर्ग की श्रेणी में आता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अण या ण न म व्यंजन है, किस प्रकार के व्यंजन है? अंतःस्थ, अनुनासिक, उष्म या फिर जो है उत्क्षिप्त। तो दोस्तों इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुनासिक के, के व्यंजन की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। तो option number B is a correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? जब भी हम भाषा सीखते हैं या फिर भाषा से रिलेटेड कोई भी सबसे छोटी इकाई क्या होता है? शब्द, व्यंजन, स्वर या फिर वर्ण। तो सबसे स्टार्टिंग जो है दोस्तों स्वर और व्यंजन तो बाद में आते हैं, मतलब इसको काट दीजिए, बचा हमारे पास दो ऑप्शन, वर्ण और शब्द। तो इसमें क्या हो जाएगा? राइट आंसर वर्ण आएगा, ठीक है। तो वर्ण से ही मिलकर के किसका निर्माण होता है? शब्द का निर्माण होता है। देखिए जो वर्ण शब्द लिखा हुआ है, ठीक है, इसमें एक अक्षर व क्या है? वर्ण है, और ण जो है ये भी व क्या है? वर्ण है। दोनों मिलकर के शब्द का निर्माण हुआ। कौन सा शब्द? वर्ण शब्द का, ठीक है। कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो जैसे दे, देखिए यहाँ पर जैसे कहा लिखा हुआ है तो इसमें जो क क्या है? वर्ण है, हा भी कौन सा है? वर्ण है। अब दोनों मिलकर के एक शब्द बन गए, क्या बना? कहा, ठीक है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अल्प प्राण वर्ग है। अल्प प्राण मतलब आप समझ रहे हो, जिसमें क्या होगा, बोलने की उच्चारण के लिए कम समय लगता हो। ज झ क ग थ द प भ। तो इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसके लिए दोस्तों क और ग जो है राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अल्प प्राण में दोस्तों मुख्य क्या तौर पर इसके जो प्रत्येक वर्ग हैं उसके प्रथम एवं तृतीय, साथ ही साथ पंचम वर्ण और जो अल्प प्राण होते हैं पूरी तरीके से, और साथ ही साथ अंतःस्थ व्यंजन के अनुस्वार और सभी स्वर जो है अल्प प्राण के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से option number B is a correct answer हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पाणिनि ने, आप जानते हो, ठीक है, जो विद्वान है पाणिनि, उनके अनुसार य र ल व को संक्षेप में क्या कहा जाता है? तो य र ल व को संक्षेप में क्या कहेंगे दोस्तों? य र ल, य र ल या फिर गण या फिर यण। तो इससे दोस्तों पूरी तरीके से क्या कहा जाता है? पाणिनि के अनुसार यण कहा जाता है, ठीक है, य र न ल व, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़ा ऊ किस प्रकार का स्वर है? तो दोस्तों जो बड़ा ऊ होता है वो किस प्रकार का स्वर है? अग्र स्वर, मध्य स्वर, पश्च स्वर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये एक प्रकार का पश्च स्वर है, ठीक है। ऑप्शन नंबर स इज़ अ करेक्ट आंसर, जिसमें इसका उच्चारण जो है जीवा के पश्च भाग से उच्चारित होती है, इसीलिए इसे पश्च स्वर कहा जाता है, जिसके अंतर्गत आ, छोटा उ, बड़ा उ, छोटा औ और साथ ही साथ बड़ा औ, ठीक है, ये सभी के सभी क्या है दोस्तों? पश्च स्वर के अंतर्गत आते हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है सत्रह, निम्नलिखित में से कौन सा संघर्षी व्यंजन है? मतलब क्या होता है जिसमें घर्षण उत्पन्न होने के साथ साथ जो है ध्वनि निकलती है वो क्या कहलाता है? संघर्षी व्यंजन कहलाता है, जैसे च, ल, श और क। तो दोस्तों आप उच्चारण करके देखिए, ऑटोमेटिक आपको समझ आ जाएगा कि किसमें घर्षण हो रहा है। तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? श, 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 ठीक है। उच्चारण करके देख लीजिए आपको, तो ऑप्शन नंबर श और स जो है इसका लिए आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो च है देखिए वो च में क्या हो रहा है, च छ ज, उसी तरीके से ला, ल, ठीक है, उसी तरीके से कहा, इनमें सब क्या हो रहा है, संघर्ष मतलब घर्षण नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो श में क्या हो रहा है, घर्षण हो रहा है, इसलिए क्या हो जाएगा, स ऑप्शन सही हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कंठव्य जो व्यंजन है कौन सा है, ठ, ड, ग या फिर ब। मतलब जो कंठ से उत्पादन उत्पन्न होने वाला जो व्यंजन है वो क्या कहलाएगा, कंठ कहलाएगा। क ख ग घ अंगा, मतलब क वर्ग वाला ही होगा ना, तो क वर्ग में कौन आता है, ग आता है, तो क ख ग घ अंगा, तो क्या हो जाएगा, स option is a correct answer, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा था, आप आसानी से इसको ज़रूर जो है बता सकते थे। अगर हम लोग बात करें अगर ठ वर्ग के लिए, तो जो ठ है वो क्या है, मूर्धा के अंतर्गत आता है। दो द है दो दोस्तों किसके अंतर्गत आता है, दंतव्य के अंतर्गत आता है। ग कंठव्य के अंतर्गत आता है। और जो हमारे लिए ब है वो क्या है, प फ ब भ म, किसमें आता है, होष्ठ में आ जाता है। तो option number C is a correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर वर्ण कौन सा है। तो इसमें जो स्वर वर्ण कौन सा है दोस्तों, पहले क ख ग घ ङ अ आ इ ई उ ऊ च छ ज झ ञ प फ ब भ म। तो आपको पता है, सिंपल से इसको आंसर तो आपको ज़रूर पता होगा, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी इज़ क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। स्वर वर्ण कौन सा है, अ आ इ ई उ ऊ ए ऐ ओ औ अम अ। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नीचे दिए गए स्वर में से कौन सा स्वर आगे मिलने वाला स्वर है। तो आगे मिलने वाला स्वर कौन सा है, आ, ओ, उ या फिर ई। सिंपल सा प्रश्न है, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो आपको ज़रूर पता चल जाएगा। तो ओ जो है दोस्तों वो क्या होता है, सामने मिलने वाला स्वर है, ठीक है। तो इसलिए क्या हो जाएगा इसके लिए ब option is a correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचमाक्षर। पंचमाक्षर जो है कौन कौन सा हो सकता है, क्षत्रिय, त्र से त्रिशूल, ज्ञ से ज्ञानी या फिर श्रम वाला श्र या फिर भा। उसी तरीके से पंचमाक्षर में क ख ग घ च, उसी तरीके से अणा अणा न म और उसी तरीके से यर ल व ह। तो पंचमाक्षर के अंतर्गत किसे शामिल किया गया दोस्तों, आ, पूरी तरीके से आ, बात करें तो वो है अ आ, मतलब क ख ग घ च को, ठीक है। तो option number B is the correct answer, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। थोड़ा सा इसमें अगर आपको डाउट हो सकता है दोस्तों, तो अगर आप में किसी बुक में और भी आपको पढ़ने को मिला होगा दूसरा, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि ये वाला जो क्वेश्चन है थोड़ा सा डाउटफुल भी है, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पश्य स्वर है, ठीक है। पश्य स्वर के अंतर्गत कौन सा आएगा, ई, ए, ओ या फिर आ, अ, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा ओ, ऑप्शन नंबर स इज द करेक्ट आंसर. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शु ध्वनि का उच्चारण स्थल है। तो शु ध्वनि का उच्चारण स्थल क्या है, दंत्य, वत्सर्य, तालव्य या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसके लिए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिंपल सा है, इसके लिए तालव्य जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो option number C is a correct answer. Next देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ड किस प्रकार का व्यंजन है। तो दोस्तों डमरू वाला जो ड है वो किस प्रकार का व्यंजन है? संघर्षी, स्पर्श संघर्षी, पार्श्विक या फिर उत्क्षिप्त। तो इसके लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? ड जो है दोस्तों, एक बार उच्चारण करके देख लीजिए आप, ड तो क्या हो रहा है, एक प्रकार का उत्क्षिप्त प्रकार का जो है ये व्यंजन की श्रेणी में आता है। ठीक है, तो option number D is the correct answer. अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि उत्क्षिप्त क्या होता है, तो उत्क्षिप्त वो होता है दोस्तों जिसमें हम जब बोलते हैं तो ध्वनि में जो जीभ है हमारा ऊपर जाएगा, ऊपर से बाद सट से नीचे आ जाएगा, जैसे डा, मतलब जैसे यही उच्चारण आप करके देख लीजिए, जिसमें क्या होता है हमारा जीभ जो है ऊपर जाएगा और ऊपर से झटके के साथ क्या हो जाएगा, नीचे आएगा, जैसे ड ड। उच्चारण करके देखिए आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से 24 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है हमने इसमें कवर किया है। बहुत ही सिंपल सा था, आप आसानी से इसे सॉल्व कर लिए होंगे और यहाँ से अगर जब भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप आसानी से इसको ज़रूर सॉल्व कर लोगे, क्योंकि दोस्तों इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके से पूरा डिटेल तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिश किया हूँ। दोस्तों अगर इसका मैं क्लास लिया रहता डिटेल तरीके से, अगर उसके बाद इस एमसीक्यू को सॉल्व करते तो और भी ज़्यादा बेहतर होता। ठीक है, क्योंकि पूरा प्रैक्टिस मैं करा रहा हूँ तो इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि आपके मोटिवेशन से ही हमें मिलता है दोस्तों अच्छे से नए नए वीडियो प्रोवाइड करने के लिए। ठीक है, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए जो लाइक नहीं किए हैं। ठीक है, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना व्हाट्सअप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, इंस्टाग्राम में, स्टडी मटेरियल ग्रुप में, टेलीग्राम में, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे तो ऑटोमेटिक ईमेल पर आपका इसका Pdf सेंड हो जाएगा। Pdf या फिर मेरे टेलीग्राम चैनल Abhyasonline class में ज्वाइन कर होकर के डाउनलोड कर सकते हो, मैंने नीचे लिंक दे रखा है। ठीक है, तो वहाँ से चेकआउट कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त। Take care, all the best, जय हिंद।